पोसित भी जा रही है कि हमें एक अंग तक रह दें, 114, 15 ताकि अपने अंग को 120 के आसपास रखें, 122 के आसपास रखें, उन्हें पता है कि जो अन्य हैं, जो बाकी कोई दल है, वो उनकी और नजाकर के हमारी हो रहा है, तो वो उस डर की वज़ा से अब उन्होंने क्या किया है, कि जहां हमारे हिलसा के कैंड़ेट को, कहा गया कि आप 527 वोट से जीत चुक है, आप सर्टिफिकेट ले लीजिए, उसको थोड़ी तेर बाद दो घंटे बाद काया था, आप 12 वोट से हार गया, साब जब कांटिंग नहीं है, उस 12 वोट से कहां से हार गया, और ऐसा ए हमारे केंड़ेट जीत गया, जब तक यह यह लोग सकडिये नहीं हुए थे यहां पटना में, उस काडियाले से, उन्हें बाद में ढूंडा जा रहा था, कि साब वोट से लेके कहां चले गया, संभवता ऐसा होता कि उनको भी सेटिफिकेट नहीं मिलता, लोग सेटिफिके जाते जाते रच रहे हैं, जन्मत के अपहरण की जब जब कोशिश होती है, तो बहुत बार दित्रहाती है, या आश्वासन मिला से चुनाव आयोग से, शिकायत जो आप लोगो ने की उसमत क्या आश्वासन मिला, मैं समझता हूँ, आएसी कम से कम मैं आंदार के दो दर्ज आश्वासन के लोग ठेस पहुंचाएंगे, तो कल को तो CBI से चुनाव करवा लेंगे, वही बेहतर होगा, पूरा नियंत्रन रहेगा, या अधा धूरा नियंत्रन किस काम का, या आश्वासन क्या मिला, मुद्ब क्या बोला मुखी निरवाचन अधिकारी ने कहा, कि हर एक मामली की जाज करेंगे, एक-एक केस की, ये उन्होंने आश्वासन दिया, दिक्कत क्या है ने कि बहुत बड़ी भूमिका होती है स्थानिया प्रजासरी, अब आप लोग अगला रूप क्या होगा, अगला रूप क्या होगा? जब हम रिकांटिंग की मांग करते हैं, तो वासला बड़ा होने पर भी रिकांटिंग की बात पूरी हो जाती है, लब्बो लुबाव ये है, कि दो दर्जन सीटों पर इस प्रकार की प्रक्रियाएं ये कर रहे हैं, मैं बार-बार कहता हूं कि जन्मत को ठगने और आपहरन करने की जब-जब कोशिश होती है, तो जन्ता जानती है, कि किस प्रकार आपहरन करने वालों को संदेश पहुंचा देगा, आप लोग आगे क्या करेंगे, आपके कार्यकरता हुद तेजीत हैं, जो करना होगा बिहार की अवाम करेंगे,